नमस्ते दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, शानदार होंगे। दोस्तों railway एनटीपीसी ऑफिशियल वेबसाइट पे दोस्तों इसका नोटिफिकेशन आ गया है। दोस्तों इस video में हम बात करने वाले हैं, जैसा कि आपको जानकारी है ना, इंटर लेवल का फॉर्म अलग भरा जा रहा है, इंटर लेवल पर अलग अलग वैकेंसी है, हम आगे चर्चा करेंगे, और ग्रेजुएशन लेवल पर अलग प्रकार का वैकेंसी है। कुल आप लोग देखोगे तो इंटर लेवल पर चार प्रकार का वैकेंसी है, जिसमें पोस्ट की संख्या चौंतीस से आपका पैंतालीस है, ठीक है। बाकी ग्रेजुएशन लेवल पर देखोगे तो इक्यासी से ज्यादा आपका वैकेंसी निकला हुआ, उसमें कुल आपका पांच प्रकार का अलग अलग पोस्ट है। तो सबसे बड़ा इस बार सवाल है, क्या सर Syllabus बदलने वाला है? बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे, क्योंकि दोनों का फॉर्म अलग अलग भैया भरने जाने का सूचना है। एक का दोस्तों आपका जो फॉर्म है ना, मैं आपको बता भी देता हूं, देखो, और विज्ञापन संख्या भी दोनों का अलग अलग है दोस्तों। जो नोटिस आया उसमें क्या दिया गया है दोस्तों, सारा कुछ आपको बताने वाले हैं। जो आपका विज्ञापन संख्या है सेंट्रल एम्प्लॉयमेंट न्यूज में दोस्तों आपका जो निकला हुआ है ना विज्ञापन संख्या, देखो जीरो फाइव दो हज़ार चौबीस ये दोस्तों आपका ग्रेजुएशन लेवल पे है, और जीरो सिक्स दो हज़ार चौबीस देखोगे ना ये दोस्तों आपका इंटर लेवल पे है, टेन प्लस टू लेवल पे है। इसीलिए दोस्तों सबसे बड़ा सवाल निकल के आ रहा है, क्या दोनों का Syllabus अलग अलग होगा? जो सबसे पहले जो नोटिस जारी किया गया है ना दोस्तों, वो मैं आपको दिखाता हूं। देखिए दोस्तों नोटिस दिखाएं उससे पहले अगर आपको railway एनटीपीसी का मॉक टेस्ट लगाना है ना, तो चाहे आप सीबीटी वन का लगाना चाहते हो या सीबीटी टू का, तभी टेस्ट बुक का शानदार ऑफर चल रहा है। कुल मिलाकर दोस्तों एनटीपीसी में एक हज़ार दोस्तों आपका बीस टोटल टेस्ट देने का मौका मिलेगा। चैप्टर वाइज लगाना चाहते हो लगा सकते हो, प्रीवियस ईयर का लगाना चाहते हो लगा सकते हो, इसके अलावा दोस्तों अलग अलग सब्जेक्ट वाइज लगाना चाहते हो तो वो भी आप लगा सकते हो। दोस्तों जो ऑफर चल रहा है ना टेस्ट बुक का, फ्यूचर ऑप्शन नाम से इनका सेल चल रहा है, जिसमें टेस्ट बुक का एक साल का पास परो मात्र छह सौ पंद्रह रुपये का मिल रहा है, जिसके लिए आपको मेरा कूपन कोड स्मार्ट यूज करना होगा टेस्ट बुक बाई करते समय। जैसे ही स्मार्ट कूपन कोड अप्लाई करोगे, जो प्राइस है ना छह सौ आपका पंद्रह पड़ेगा ना, तो अंधेरा आपका छह सौ निन्यानवे इसका प्राइस होता है। केवल आप रेलवे का नहीं, रेलवे का तमाम वैकेंसी तो कवर होगा ही, एसएससी का तमाम वैकेंसी, डिफेंस, पुलिस, दरोगा, स्टेट गवर्नमेंट, सभी प्रकार का मॉक टेस्ट लगा सकते हो। दोस्तों जैसा कि मैंने टेस्ट बुक पास के बारे में बताया, सात सौ से ज्यादा अलग अलग एग्जाम का टेस्ट सीरीज है, प्रीवियस ईयर का पेपर है, सत्रह हजार से ज्यादा प्रीवियस ईयर का पेपर भी डाउनलोड कर सकते हो। इंतजार मत कीजिए, जिस वैकेंसी का आप लोग तैयारी करो आज से ही मॉक टेस्ट लगाना स्टार्ट कर दीजिए। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोस्तों मैंने आपको प्रोवाइड करवा दिया है। देखिए दोस्तों ये आपका नोटिफिकेशन है government of India ministry of railway, ये ऑफिशियल तौर पर आ गया है दोस्तों। इसमें दो विज्ञापन आपका यहाँ पर दिया गया है। सबसे पहले बात करते हैं आपका ग्रेजुएट लेवल पोस्ट पर, जिसका चौदह से लेकर तेरह तक आपका फॉर्म भरा जाएगा, चौदह नौ से लेकर आपका तेरह दस तक अक्टूबर तक। इसमें अलग अलग प्रकार का पांच प्रकार का पोस्ट है, जिसका लेवल यहाँ पर दर्शाया गया है और सबका सैलरी यहाँ पर लिखा गया है कितना कितना सैलरी मिलेगा, और medical standard salary medical standard already discuss कर रखे हैं, प्रमोशन वगैरह क्या काम होता है इस पर हमने वीडियो ऑलरेडी बना रखा है, वो वीडियो आप लोग देख सकते हो। एज यहाँ पर लिखा गया दोस्तों, ठीक है, एज की गणना एक एक दो हज़ार पच्चीस से की जा रही है। बाकी टोटल वैकेंसी आपका इक्यासी सौ तेरह इसमें ग्रेजुएशन लेवल पर हो गया, और दोस्तों ये आपका पोस्ट वाइज यहाँ पर वैकेंसी दर्शाया गया है। बात करते हैं दोस्तों आपका ट्वेल्थ लेवल पोस्ट पर, जिसका इक्कीस नौ से स्टार्ट है और दस बीस तक आधा आपका बीस अक्टूबर तक फॉर्म भरा जाएगा। इसमें आपका commercial cum ticket clerk, account cum आपका टाइपिस्ट का हो गया, जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट और ट्रेन क्लर्क का आपका वैकेंसी है। यहाँ पर अलग अलग चौंतीस सौ आपका पैंतीस यहाँ पर टोटल पोस्ट है और सबका लेवल यहाँ पर, सैलरी यहाँ पर लिखा गया और मेडिकल स्टैंडर्ड यहाँ पे है, ठीक है। और दोस्तों एज यहाँ पर तीन साल के कोविड कारण पर एक्स्ट्रा छूट आपको मिल रही है, ये सब ज़्यादा चीज़ें यहाँ पर लिखी गई थी, ये नोटिस मैंने बताया। बाकी दोस्तों मेडिकल स्टैंडर्ड यहाँ पर दिया गया है, क्या क्या कैसा कैसे होना चाहिए, जैसे ए टू का जिसमें मेडिकल स्टैंडर्ड मांग रहा है उसमें क्या होना चाहिए, ए थ्री का, बी टू का, सी टू का, ये सब दोस्तों आपका मेडिकल स्टैंडर्ड। मेडिकल पर दोस्तों मैंने ऑलरेडी वीडियो कर रखा है, आप लोग देखना चाहते हो तो देख लीजिएगा। बाकी यहाँ पर फी वगैरह का कितना लगेगा ये सब दर्शाया गया। अलग अलग दोस्तों आपका आर आर बी जोन है, तो ये कुल आप इक्कीस देखोगे तो जोन आपको बनाया गया है, ठीक है। बाकी दोस्तों यहाँ पर आपका Syllabus के बारे में कुछ ऐसा नहीं लिखा गया है कि भैया अलग अलग Syllabus हो सकता है कि क्या हो सकता है, लेकिन दोस्तों एक चीज ध्यान रखिएगा क्योंकि दोनों का आप लोग यहाँ पर देखोगे ना, देखो दोनों आपका विज्ञापन संख्या अलग है। इंपॉर्टेंट डेट ये C E N central employment आपका नोटिस होता है, ये दोस्तों जीरो पाँच दो हज़ार चौबीस है, यानी विज्ञापन संख्या जीरो पाँच दो हज़ार चौबीस और ये दोस्तों आपका जीरो छः दो हज़ार चौबीस, यानी दोनों का नोटिस अलग अलग डेट में आ रहा है ना, इसीलिए दोस्तों संभावना है। देखिए दोस्तों शॉर्ट नोटिस था, मैंने आपको दिखा दिया इसमें कितना कितना पोस्ट है, कौन कौन सा पोस्ट है इंटर लेवल पर, कौन सा ग्रेजुएशन लेवल पर, मैंने आपको दिखाया। अभी शॉर्ट नोटिस है आपका भैया, ये जारी नहीं किया गया कि Syllabus अलग अलग रहेगा कि नहीं, लेकिन अगर मेरे से आप पूछो ना तो संभावना दोस्तों तो 50-50 संभावना है, 50-50% है कि Syllabus बदल भी सकता है। हो सकता है ना दोस्तों जो टेन प्लस टू लेवल पर हो इसमें एक ही एग्जाम हो सकता है कि एक एग्जाम ये लोग कंडक्ट करवाएं। हमने आपको पांच महीना पहले ही जब रेलवे का कैलेंडर जारी किया गया था उसी टाइम में मैंने आपको बताया था, क्या बताया था कि हो सकता है इंटर लेवल वाला वैकेंसी अलग आए और जो ग्रेजुएशन पर वैकेंसी है ना अलग है। हंड्रेड परसेंट मेरा बात सच हो गया दोस्तों। इसी तरह दोस्तों जैसे मैं बता रहा हूँ ना, हो सकता है कि एक ही एग्जाम ले, किसमें भैया एक एग्जाम लेगा इंटर लेवल वाला पर, जब एक एग्जाम लेगा तो आपका क्या Syllabus हो सकता है इंटर लेवल पे पहले हम बात करते हैं। टेन प्लस टू जो लेवल है ना इसका Syllabus पहले हम डिस्कस कर लेते हैं। इसमें दोस्तों देखो क्या पूछ सकता है, पहला तो भैया रीजनिंग रेलवे में पूछेगा तीस क्वेश्चन, ठीक है, ये रहेगा। दूसरा आपका हो गया मैथ, इससे कितना क्वेश्चन पूछेगा, सेम दोस्तों आपका तीस क्वेश्चन रहेगा। तीसरा आपका क्या पूछेगा, ये है आपका दोस्तों जीके और दोस्तों जीएस, इससे कितना क्वेश्चन रहेगा, चालीस क्वेश्चन, ठीक है। ये जो जितना भी देख रहे हो ये हंड्रेड क्वेश्चन हो गया दोस्तों, हंड्रेड मार्क्स का आपका हो गया, ठीक है। समय जो रहेगा आपका 90 मिनट का, 90 मिनट का समय रहेगा और दोस्तों निगेटिव आपका वन थर्ड का निगेटिव रहेगा। ये इंटर लेवल वाला का Syllabus हो सकता है पहले की तरह दोस्तों हो, लेकिन एक ही एग्जाम के माध्यम से आपका सिलेक्शन ले, ठीक है, ये आप लोगों ने समझ लिया। अब दोस्तों आप लोग जो ग्रेजुएशन स्तर का Syllabus देखोगे ना, हो सकता है कि पिछला वाला ही Syllabus हो, दो इसमें एग्जाम हो, एक हो दोस्तों आपका आपका यहाँ पर सीबीटी वन, ठीक है, सीबीटी वन हो, और फिर दोस्तों आपका सीबीटी वन के बाद आपका क्या हो, आपका सीबीटी टू हो। सीबीटी वन का सेम ये Syllabus रहेगा, हो सकता है कि यही Syllabus हो, हो सकता है कि चेंजिंग भी कर दे, ये भी हो सकता है कि बदल दे Syllabus दोस्तों, क्योंकि दोस्तों अलग अलग आपका नोटिफिकेशन मतलब निकाला जा रहा है। ये दोस्तों एग्जैक्ट आपको भैया जब फॉर्म आपका ग्रेजुएशन लेवल का चौदह तारीख को जैसे कि मैंने बताया ओपन हो रहा है और इक्कीस तारीख को आपके इंटर लेवल वाला का ओपन हो रहा है, तो उस दिन एग्जैक्ट जब फुल नोटिस आएगा किस जोन में कितना कितना वैकेंसी है, और आपको वो भी मैं आपको बताऊंगा ना, पहले नंबर पर कौन सा पोस्ट आपको डालना है, ऑलरेडी मैंने video भी उसका कर रखा है, फिर से मैं बता दूंगा उस टाइम, ठीक है। देखो तो इसका Syllabus सीबीटी वन ये रह सकता है। सीबीटी टू में जानते हो क्या हो सकता है, क्वेश्चन की संख्या दोस्तों सीबीटी टू में 120 कर सकता है, 120 क्वेश्चन आपका 120 मार्क्स का। समय दोस्तों सेम ही रहेगा, समय क्या रहेगा 90 मिनट ही समय रह सकता है। बाकी दोस्तों निगेटिव तो रेलवे का बदलता नहीं है, काफी सारा वन थर्ड निगेटिव यही रहता है। बस क्वेश्चन का स्तर देखोगे ना, बस थोड़ा सा चेंजिंग हो जाएगा। रीजनिंग से दोस्तों क्या हो जाएगा, ये दोस्तों पहले सीबीटी वन में आपका 30 क्वेश्चन था ना, अब दोस्तों आपका 35 क्वेश्चन कर देगा, ठीक है। बाकी दोस्तों देखो इसके बाद मैथ में जो आपका हम बात करें ना, मैथ में दोस्तों आपका 35 क्वेश्चन कर देगा, ठीक है। ये दोस्तों आपका 35 क्वेश्चन सेम दोस्तों, खाली क्वेश्चन का संख्या बढ़ जाता है। बाकी दोस्तों आपका जीके और जीएस अगर हम बात करें ना, इसका क्वेश्चन की संख्या 50 हो जाएगा, पहले 40 था, इसका 50 हो जाएगा, ठीक है। तो 35 35 70 50 120 ऐसे हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो ये मैंने आपको Syllabus, संभावना है कि भैया Syllabus में बदलाव हो सकता है, हो सकता है कि Syllabus बदल भी जाए, नहीं तो दोस्तों ये भी हो सकता है ना कि एक आपका एग्जाम इंटर लेवल पर कर दे, दोनों का आपका संभावना है। तो इस बात को आप लोग मान के चलिएगा। इसीलिए मैं बता रहा था क्या Syllabus बदलने वाला है, तो 50-50 संभावना है कि Syllabus बदल जाए, मतलब जो ये बता रहा हूं ना इसके जगह पर दूसरा भी हो सकता है, लेकिन ज्यादा संभावना क्या है ना कि एग्जाम का दोस्तों आपका ये कर सकता है ना, जो इंटर लेवल पर एक ही एग्जाम करे, अगर एक एग्जाम करता है तो ये Syllabus रह सकता है, या हो सकता है कि भैया Syllabus भी बदल दे और एग्जाम एक ही कर दे, ये भी हो सकता है, इसका भी संभावना है, तो भाई कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन math reasoning GK GS railway का रहता है, क्वेश्चन का संख्या ऊपर नीचे हो सकता है कि ये कर दे, लेकिन ये तो आपको निश्चित रहेगा कि रेलवे में आपका भैया रीजनिंग पूछेगा, मैथ पूछेगा और जीके जीएस तो पूछेगा ही पूछेगा, क्वेश्चन का संख्या ऊपर नीचे कर सकता है, बस ये ध्यान रखिएगा। हाँ, और एग्जाम का जो आपका दो एग्जाम होता है इंटर लेवल वाला भी, तो इसमें एक एग्जाम कर सकता है। बात को आप लोग समझ गए। तो अभी से तैयारी में आपको भैया लग जाना है, ऑलरेडी बच्चे तैयारी कर रहे थे, ये आपको मैंने समझा दिया। आप में से बहुत सारे बच्चे हमसे पूछ रहे थे सर इसके बारे में कौन कौन सा डॉक्यूमेंट्स लगता है, उस पर भी एक video बनाइए, सेपरेटेड video हम बनाएंगे, डॉक्यूमेंट्स के बारे में आपको बताएंगे। भैया फॉर्म भर रहे हो तो कौन कौन सा डॉक्यूमेंट्स आपको पहले होना चाहिए, ऐसा नहीं कहीं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में गए तो आप लोग सटा जाओ। तो यही आपको अपडेट देना था, मैंने आपको बताया और नोटिस भी मैंने आपको दिखा दिया। चलिए दोस्तों फिलहाल उस video में इतना ही। आप लोग से रिक्वेस्ट है आप चैनल को दोस्तों जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, ठीक है। हम जो लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब आता है ना उसका अपडेट आपको प्रोवाइड करवाते हैं, और video के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम मिलेगा, उसको ज्वाइन कीजिएगा। टेलीग्राम ज्वाइन करने से आप पूछोगे क्या फायदा होगा, उस पर डेली क्विज होता है, ऑफलाइन वैकेंसी की जानकारी मिलती है, एडमिट कार्ड, आंसर की, रिजल्ट, सब कहाँ आपको जानकारी मिलता है। वहाँ पर बहुत सारा शॉर्ट नोटिस आता रहता है, बहुत सारा ऑफलाइन वैकेंसी आता रहता है, सबका वहाँ पर फॉर्म मिलता रहता है, ठीक है, जिसका लिंक video के डिस्क्रिप्शन में। धन्यवाद।